मन्नू ने टच किया तो मुझे मुझे उस समय लगा कि मैं मर क्यों नहीं गई। बिल्कुल। आप थप्पड़ मार देते ना, मेरा झोटा पकड़ लेते। सोचिए, तो जब वो कहती है कि हम विधवा हैं और भैंसुर से जब शादी करती है, जब उसका बाप इस बात को एक्सेप्ट नहीं करता है, तो आप सोचिए कि समाज कैसे करता है। सब पर मेरे चेहरे में नहीं, कहीं उसका नज़र कहीं और था और उसने मेरे सम्मान जो मान सम्मान जो स्त्री का होता है, वो स्त्री धर्म में हाथ लगा दिया और उसके बाद उसने धक्का दे दी।
नमस्कार दोस्तों, KABIL News में आप सभी का स्वागत है। और बिहार का एक ट्रेंडिंग मुद्दा आप लोग देख रहे होंगे। पाँच महीने पहले एक विधवा थी जो अभी सुहागन बन चुकी है। जी हाँ, हम उसी आरती की बात कर रहे हैं जो कभी छोटू के प्रेम में विधवा बन चुकी थी, छोटू के मरने के बाद, लेकिन पाँच महीने बाद वो सुहागन बन चुकी है और मोनू की धर्मपत्नी बन चुकी है। इसी चीज को दिखाने के लिए deswa news की ब्रांड एम्बेसडर और मिस मिसेज रूबरी इंडिया बबीता जी गई थी जब वहाँ पे, तो इनके साथ हाथापाई हुआ और काफ़ी कुछ हुआ। इसी मामले पर हम बात करने के लिए यहाँ babita mishra जी के साथ हैं। सबसे पहले मैम स्वागत है आपका।
आपका भी स्वा-, स्वागत है। मैं चाहूँगी KABIL News है, काब-, अच्छे से आप अपना, आ, जो भी मीडिया में आप बात रखते हैं वो सही हो।
बिल्कुल, हम इसकी भरपूर कोशिश करेंगे। आप जब गई थी मैम वहाँ पे आरती का न्यूज़ कवर करने गई थी, सच्चाई जो दिखाने गई थी, तो आपके साथ वहाँ पे हाथापाई हुआ, मोनू आपको धक्का देता है, क्या मामला था पूरा?
मीडिया, अ, जब मीडिया वहाँ कॉन्फ्रेंस चल रही थी, जब कॉ-, कॉन्फ्रेंस में बातचीत हो गई थी, हम लोग वापस जा रहे थे। जैसे ही हम वापस जा रहे थे तो वहाँ पे पहले से ही वो लोग इतने आक्रोश में थे, इतने गुस्से में थे कि उन्होंने क्या किया, मतलब गाली गलौज करना स्टार्ट कर दिया। बबीता पागल है, बबीता जी है, कमीनी है, ये वो है तेन। और जब मोनू है, जो मन्नू जिसको कहते हैं, मन्नू जो है वो बाहर आ रहा था, तो मन्नू को पहले से ही पता था कि भाई तीन दिन पहले हम किसी मीडिया को मारे हैं, तो वो मीडिया तो कुछ नहीं किया, अब इसको भी, अ, कुछ कर देंगे तो थोड़ी ना पता चलेगा ये लड़की है और क्या हो जाएगा, थोड़ा सा छेड़छाड़ कर लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। बस मन्नू ने यही किया कि हमने बस मन्नू से बात की कि भाई अब हम लोग, अ, अ, आप अपने पापा को समझा लीजिए, अ, कि वो गाली गलौज कर रहे हैं। इसी तरीके से बात हो रही थी। तभी उसने कहा, उम, कि भाई आप ये, उम, मतलब लड़ने का एक मन होता है किसी का, वो लड़ने लगा। तो मैंने कहा कि बुद्धू हो, बेवकूफ़ हो। मैंने, अ, उनके पापा को नहीं कहा, मैंने मन्नू को कहा कि बेवकूफ़ हो, समझदारी नहीं है। बस इतना ही तो कहा था कि उसने, अ, अगर वो थप्पड़ मेरे चेहरे में मार देता तो ठीक था, लेकिन वो थप्पड़ मेरे चेहरे में नहीं, कहीं उसका नज़र कहीं और था और उसने मेरे सम्मान जो मान सम्मान जो स्त्री का होता है, वो स्त्री धर्म में हाथ लगा दिया और उसके बाद उसने धक्का दे दी।
मैं मोनू से भी एक बात कहना चाहे चाहूँगा कि आरती आपकी आज औरत बन चुकी है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आपके पास जो सभी लोग जा रहे हैं वो आपकी औरत बन जाए। इसका ख्याल रखिए। और आप जो महिला पत्रकार के साथ बदसलूकी कर रहे हैं, महिलाओं की तरह जो गलत दृष्टि दे रहे हैं, इसमें सुधार लाने की ज़रूरत है। और ये जो है न्यूज़ कवर करने गई थी, आप क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं उनसे इनको कोई मतलब नहीं था। एक बात बताइए मैम, जब आरती उनके घर गई होगी तो मोनू जी को तो भैया बोलती होगी, कहे कि छोटू जी छोटे थे उनसे, तो इनको भैया बोलती होगी। अभी मोनू जी सैया बन चुके हैं और ये न्यूज़ आप देख रही हैं काफ़ी ट्रेंडिंग में है, हर कोई देख रहा है, पूरा इंडिया देख रहा है, बिहार ही नहीं पूरा इंडिया देख रहा है। किस तरफ जा रहा है न्यूज़?
मैं अ, मैं एक बात कहूँगी कि जब छोटू और आरती का प्यार चल रहा था, तो मैं उसमें प्रकाश डालने की कोशिश करती हूँ, तो मन्नू से भी बात आरती की होती थी और आरती मन्नू ए, जानता था कि आरती जो है छोटू से प्यार करती है।
अच्छा।
उस समय तो कहीं ना कहीं भैया ही ना होगा कि भैया हम छोटू से प्यार करते हैं। तो ये अब आरती का मैटर है। देखिए, हमें शादी, किसी की शादी से, किसी के विवाह से कोई मतलब नहीं था। हम पत्रकार हैं, हम एक जर्नलिस्ट हैं, हम ये बात पूछ सकते हैं कब, क्यों और कैसे, ये मेरा अधिकार है।
कहाँ और कब?
जवाब, हाँ, कहाँ और कब, ये आपका जवाब देना ना देना वो आपके बस में है। आप नहीं जवाब, आपने देखा होगा कि बहुत बार उसने खुद कहा है नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, लेकिन वहाँ जो नेक्स्ट था उसके बात करने का जवाब कोई और दे रहे थे, वो थे उमेश यादव जी। वो डिक्टेटरशिप सिर्फ उनका चल रहा था। उनका कहना था जो मुझे कहेगा, जो कहेगा मैं कहूँगा, रात है तो रात है, दिन है तो दिन है। मीडिया तो आपके नौकर नहीं ना है। एक बार मीडिया ने आपको सिंपैथी दी, आपके नौ के नौ आरोपी अंदर चले गए। अब वो ना आरोपी सही है या गलत है ये तो फैसला अब अदालत करेगी, लेकिन कहीं ना कहीं हम मीडिया भी उस वक्त उनके सिंपैथी को और कहीं ना कहीं हम लोग खुद भी बेवकूफ़ हो गए।
अच्छा मैम, वहाँ पे जब आप गई थी तो जब आपके साथ बदसलूकी हुआ, उसके लिए आप पुलिस को भी बुलाने के लिए वहाँ पे जो वीडियो चल रहा है, पुलिस बुलाओ, पुलिस पुलिस बुलाओ, फ़ोन करो, ऐसा आप बोल रही हैं, तो क्या आप कोई लीगल एक्शन ली हैं?
बिल्कुल, अ, उनको शायद इस बात का अंदाज़ा नहीं था। जब हम एक महिला हैं, अगर कोई मुझे टच करता है तो मुझे पता होता है कि वो टच क्यों हुआ। तो जब उस मन्नू ने टच किया तो मुझे मुझे उस समय लगा कि मैं मर क्यों नहीं गई।
गलत इंटेंशन।
बिल्कुल।
आप थप्पड़ मार देते ना, मेरा झोटा पकड़ लेते, मतलब बाल पकड़ के धक्का दे देते, वो सही था, कर देते थोड़ी देर के लिए।
क्या लीगल एक्शन लिया गया है मैम?
मैं बता रही हूँ, जब हम लोग निकल रहे थे और जब आरती आके हमसे माफ़ी भी मांग रही थी कहीं ना कहीं, तो हम कहीं ना कहीं पोलाइटली हो गए थे, पोलाइटली हो रहे थे और हमने कहा कि भाई छोड़ो हटाओ, जाने दो, जो बेइज्जती करानी ही करा ही दी, अब हम चल रहे। लेकिन उनकी दबंगई देखिए उमेश यादव जी की, वो आए और उन्होंने ताला बंद कर दिया और कहा कि अब यहाँ से ये सब नहीं जाएगा जब तक इसका कुटैया नहीं होता है।
अच्छा।
हम्म, तो हमने कहा भाई थाना बुला लेते हो, तो उन्होंने कहा कि बुलाओ थाने को, किसको बुलाते हैं, बुलाओ, किस एसपी डीएसपी क्या करेगा। आप ये बताइए इतनी हिम्मत कहाँ से आई? एक महिला पत्रकार, वहाँ और भी पत्रकार थे, उन सबों को बंधक बना करके, वो भी दिन दहाड़े, इतनी हिम्मत। तो ये हिम्मत उसने उस समय क्यों नहीं दिखाया छोटू के वक्त? क्या कोई साजिश नहीं चल रही थी? कहीं आरती के जमीन को हड़पने का कोई मैटर तो नहीं है? उस समय आपने चुप्पी लाद दी, उस समय कहे कि भाई हमको कोई हमको मार देता तो हम गए थे, एक डंडा मारा हम भाग के खड़े हुए। कैसे बाप हो आप? क्या आपको कोई एक डंडा मारेगा और आपके बेटे के सामने आप बेटा को मार रहा है और आपको एक डंडा मारा, आपको उस डंडे का फर्क हो गया और आप भाग गए अपने आप को बचाने के लिए और बेटा को छोड़ दिए।
एक चिट्ठी भी उनके आरती के पिता एक जेल से चिट्ठी लिखे हैं शायद, उस चिट्ठी में क्या था कुछ जिक्र करेंगी मैम?
उस जिक्र में बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि पापा उसके मतलब सब परिवार सहमति है, आरती खुश है, ये वो, लेकिन उसके पापा का उस चिट्ठी में जिक्र है, एक बाप उसका आत्मा कलप रहा होगा जब उसको लगा कि मेरी बेटी की शादी अचानक से हुई। उसका बाप पापा जी खुद कहते हैं कि आरती हम तो जेल में रह के मर जाएंगे, कोई बात नहीं, लेकिन तुम जिस छोटू की विधवा बन के गई तो तुम भैंस, वो तो उस हिसाब से नाते से भैंसुर हो गया ना, वो तो सत्संगी है ना, सत्संगी तो बहुत धर्म मानते हैं। सोचिए, तो जब वो कहती है कि हम विधवा हैं और भैंसुर से जब शादी करती है, जब उसका बाप इस बात को एक्सेप्ट नहीं करता है, तो आप सोचिए कि समाज कैसे करता है। समाज अगर करता है तो कौन सा समाज, कौन वो जो जो ब्लॉग में लिखते हैं कि आरती ने अच्छा किया, वो समाज है, या फिर समाज वो है जो हम लोगों के बीच रहता है।
एक चीज़ और हमको लगता है मैम कि जिनके पास मीडिया पहुंच रहा है, जो लोग वायरल हो जाते हैं और जब मीडिया का आवागमन बंद हो जाता है तो वो भी इस बात पर को सोचने में लग जाते हैं कि अब ऐसा क्या किया जाए कि फिर से दोबारा मीडिया का हमको कवरेज मिले और तुरंत हम फिर सुर्खियों में आ जाए। आपको नहीं लगता ऐसा?
बहुत उमेश यादव जी बहुत एक शातिर किस्म के इंसान हैं।
अच्छा।
उनका नार्को टेस्ट सबसे पहले होना चाहिए। वो हमारे पिताजी तुल्य हैं, हम उनको प्रणाम भी किए हुए हैं, ऐसा नहीं है कि हम हमारे साथ
नार्को टेस्ट क्यों होना चाहिए?
कि उन, उन्होंने ही कहा कि मैंने आप मेरे लाइव देशवा में आप देखेंगे कि उन्होंने कहा कि मैंने देखा कि नौ के नौ लोग मेरे बेटे को मार रहे थे।
अच्छा।
और आप देखिएगा कि जब पीछे की बात आप आते हैं, जब कहते हैं तो उसने कहा कि नहीं हम तो पंचायत में थे, बाहर से था, ताला लगा हुआ, आ, मार रहा था, दो तीन आदमी थे, चार आदमी थे। और लेकिन अब उस उसका स्टेटमेंट ये होता है कि मैं जो कहूँगा कि नौ आदमी मार रहे थे तो नौ आदमी को जेल में होनी चाहिए।
बहुत बहुत धन्यवाद मैम इतना समय देने के लिए। और जो भी aarti chhotu को लेकर अपडेट होगा babita mishra के अच्छा।
मैं बस एक बार और कहना चाहूँगा आपके माध्यम से कि ये सिर्फ ब्लॉग है, aarti chhotu जो ब्लॉग है जो आप देख रहे हैं, आरती अब ब्लॉग बनाने लगी है और उमेश यादव जी को भी अच्छे से पता है कि ब्लॉग से पैसे आते हैं, तो क्या हम डेली डेली एक ड्रामा करें जो हमारा व्यू बढ़े, तो कहीं ना कहीं ये ड्रामा ही उनका सबसे बड़ा कारण है।
बिल्कुल, और ये न्यूज़ नहीं एक सीरियल का मोड़ लेता जा रहा है। छोटू aarti प्रेम कहानी अब मोनू आर, aarti प्रेम कहानी बन चुका है। और आप भी थोड़ा दूसरा देखिए तो अच्छा रहेगा। aarti chhotu में व्यूज बटोरने से अच्छा है कुछ अच्छा देखें, अपने को मोटिवेट करने के लायक कुछ चीज़ें देखें तो अच्छा रहेगा। आप लोग देख रहे थे KABIL News और हम लोग अभी babita mishra जी के साथ थे। किसी भी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।